इस वक्त की एक और बड़ी खबर आ गए यूक्रेन पर रूसी बेरना लगातार कहर बर पा रही है आम लोगों को नुक्सान पहुचा जा रहा है देरसल रूस्टे दावे खोखले साबित हो रहे हैं यूक्रेन के सोमी में रांत में रूसी सेना का एक बड़ा हमला हुआ हमले चार दिनों से यूक्रेन पर रूस की सेना हमलावर है रूसी टैंक यूक्रेन की सडकों पर तबाही मचाते नदर आ रहे हैं रूस की टैंक रेजिमेंट के सामने यूक्रेन की सेना कमजोर पर ते दिख रही थी लेकिन अब यूक्रेनी सेनिकों ने रूसी टैंकों को जबाब देने के लिए एंटी टैंक जेवलिन मिसाइल निकाल ली है कंधे पर इस मिसाइल को लेकर यूक्रेनी से एक रूसी टैंकों को निशाना बना रहे हैं यूक्रेन अमेरिका से जेवलिन मिसाइलों की खेप की मांग करता रहा है 2018 में अमेरिका ने इन मिसाइलों का पहला बैच यूक्रेन को सौपा था 2019 में यूक्रेन ने अमेरिका से दूसरी खेप भी मांगी थी अब जब कि यूक्रेन रूस के खिलाफ जंग के मैदान में है तो उसने अमेरिका से और जेवलिन मिसाईलों की डिमांड की है यूक्रेन पर रूस के लगातार तेज होते हमले और सेउक्त राष्ट्र की चेतावनी को नजर अंदास करने से भड़के अमेरिका ने यूक्रेन को साथे 300 मिलियन डॉलर के हतियारों की मदद का एलान किया है अमेरिका यूक्रेन को जेवलिन मिसाइलों की खेप भी भेजने वाला है विशेशक्यों का मानना है कि जेवलिन मिसाइलों के मिलने से यूक्रेन युद्ध की बाजी पलट सकता है एंट्री टैंक जेवलिन मिसाइलें दुनिया की सबसे एडवांस पोर्टेबल एंट्री टैंक मिसाइलों में से एक है इनकी रेंज 5 किलोमेटर तक है इस मिसाइल का इस्तेमाल ग्राउंड पर टैंक जैसे टार्गेट और हेलिकॉप्चर या कम दूरी पर उड़ने वाले टार्गेट को निशाना बनाने में होता है अभी रूस के साथ चल रही यूक्रेन की जंग आमने सामने की है बरतमान इस्तिती में जब रूसी टैंक यूक्रेन की इमारतों से घ्रीज सडकों पर नजर आ रहे हैं तो ये मिसाइल बेहत एहम साबित हो सकती है बिरो रिपोर्ट जी मीडिया